जय श्री राम मित्रों, आप सभी को karwa chauth vrat की हार्दिक शुभकामनाएं। इस वीडियो में आप जानेंगे कि कब है karwa chauth vrat, karwa chauth vrat का पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, चंद्रोदय का समय और साथ ही इस करवा चौथ पर दुर्लभ शिवयोग का निर्माण हो रहा है, उसका शुभ समय और मुहूर्त के बारे में जानेंगे। मित्रों, हर वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को करवा चौथ मनाया जाता है। इस वर्ष एक नवंबर को करवा चौथ है। इस दिन विवाहित महिलाएं करवा माता की विशेष पूजा अर्चना करती है और साथ ही अखंड सुहाग की प्राप्ति के लिए माता के निमित्त व्रत और उपवास रखती है। धार्मिक मान्यता है कि करवा चौथ का व्रत करने से विवाहित महिलाओं को सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होती है, साथ ही पति की आयु लंबी होती है। इसलिए विवाहित महिलाएं भक्ति भाव से करवा चौथ का व्रत रखती है। इस साल करवा चौथ पर दुर्लभ शिव योग का निर्माण हो रहा है। इस योग में माता करवा की पूजा करने से व्रती को महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होगा। उनकी कृपा से व्रती की सभी मनोकामनाएं यथाशीघ्र पूर्ण होगी। मित्रों, karwa chauth vrat के दिन इतना सुंदर शुभ संयोग बन रहा है तो इसका शुभ मुहूर्त भी जान लेना उचित होगा। इसलिए आइए जान लेते हैं कि karwa chauth vrat की पूजा का शुभ मुहूर्त कब है और कब हो रहा है शिव योग का निर्माण। मित्रों, इस वर्ष कार्तिक कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि इकतीस अक्टूबर दिन मंगलवार को रात नौ बजकर तीस मिनट से यह व्रत शुरू होकर एक नवंबर को रात नौ बजकर उन्नीस मिनट तक है। हमारे हिंदू सनातन धर्म में उदया तिथि को माना जाता है, इसलिए करवा चौथ का व्रत एक नवंबर को मनाया जाएगा। करवा चौथ की पूजा एक नवंबर को शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट से सात बजकर दो मिनट तक की जा सकती है। उस दिन यानी एक नवंबर को चंद्रोदय का समय संध्या काल में आठ बजकर छब्बीस मिनट पर होगा। मित्रों, इस करवा चौथ पर अत्यंत लाभकारी शिव योग का निर्माण हो रहा है। इस शुभ योग का निर्माण एक नवंबर को दोपहर दो बजकर सात मिनट से शुरू हो रहा है, जो अगले दिन यानी दो नवंबर तक है। इस योग में करवा माता की पूजा अर्चना करने से व्रती को कभी न नाश होने वाले फल की प्राप्ति होती है। इस समय में आप शुभ कार्य कर सकते हैं। उस दिन सूर्योदय और सूर्यास्त का जो समय है वह एक नवंबर को सूर्योदय सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट पर होगा। चंद्रोदय एक नवंबर को शाम आठ बजकर पंद्रह मिनट पर होगा। ब्रह्म मुहूर्त चार बजकर उनचास मिनट से पाँच बजकर इकतालीस मिनट तक है।
गुधली मुहूर्त शाम पाँच बजकर छत्तीस मिनट से छह बजकर दो मिनट तक है। निशिता मुहूर्त रात्रि ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट से बारह बजकर इकतीस मिनट तक है। वही एक नवंबर को जो अशुभ समय है वह राहु काल दोपहर बारह बजकर चार मिनट से एक बजकर सत्ताईस मिनट तक है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। गुलिक काल सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चार मिनट तक है। इस दिन का दिशाशूल उत्तर दिशा है। आइए अब जान लेते हैं karwa chauth के दिन करने वाले कुछ उपायों के बारे में। अखंड सौभाग्य के लिए जो उपाय है, रुद्राक्ष की माला से ओम शिव कामये नमः मंत्र का जाप करें। सुहाग की रक्षा के लिए जो उपाय है, देवी गौरी पर सोलह श्रृंगार की वस्तुएं चढ़ाकर अपनी सुहागन सास या किसी सुहागन वृद्ध ब्राह्मणी को भेंट करें। सुंदरता में वृद्धि के लिए जो उपाय है, देवी गौरी पर चंदन चढ़ाकर उसे उपयोग में लें। सुखी दाम्पत्य के लिए जो उपाय है, माँ गौरी पर तेरह लाल बिंदी चढ़ाकर किसी सुहागन ब्राह्मणी को भेंट करें। जीवन साथी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए जो उपाय है, वह दूध में शहद व सिंदूर मिलाकर चंद्रमा को अर्घ दे। साथ ही आप चाहे तो इस मंत्र के साथ आप पूजा भी कर सकते हैं। यह मंत्र बड़ा ही शुभ फलदायी है। वह मंत्र है ओम शिवाय नमः से माता पार्वती की पूजा करें। ओम नमः शिवाय से शिव भगवान का पूजा करें। ओम खडमुखाय नमः से स्वामी कार्तिकेय का पूजा करें। ओम गणेशाय नमः से गणेश का तथा ओम सोमाय नमः से चंद्रमा का पूजन करें और करो में लड्डू का नैवेद्य रखकर नैवेद्य अर्पित करें। एक लोटा, एक वस्त्र व एक विशेष करवा दक्षिणा के रूप में अर्पित कर पूजन का समापन करें। karwa chauth vrat की कथा पढ़े अथवा सुने। जब चांद निकलता है तो सभी विवाहित स्त्रियां चांद को देखती है और सारी रस्में पूरी करती है। पूजा करने के बाद वे अपना व्रत खोलती है और जीवन के हर मोड़ पर अपने पति का साथ देने का वादा करती है। चंद्रदेव के साथ साथ भगवान शिव, देवी पार्वती और कार्तिकेय की भी पूजा की जाती है। माना जाता है कि अगर इन सभी की पूजा की जाए तो माता पार्वती के आशीर्वाद से जीवन में सभी प्रकार के सुख मिलते हैं और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। मित्रों, कोई भी व्रत त्योहार मनाने से पहले शुभ मुहूर्त को जान लेना उचित होता है, क्योंकि शुभ मुहूर्त में किया गया पूजा पाठ अति शुभ फलदायी होता है। इसलिए मैं आपको जो मुहूर्त बताया, इस मुहूर्त में अगर आप इस व्रत का पूजा पाठ करेंगे तो निश्चित रूप से करवा माता की कृपा आपके ऊपर बनेगी और साथ ही भगवान शिव की भी कृपा प्राप्त होगी। मित्रों, यह जानकारी आपको कैसी लगी? अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक ज़रूर करना और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना, क्योंकि इस चैनल पर हिंदू सनातन धर्म से जुड़ी सभी व्रत त्योहार, पूजा पाठ और वेद पुराणों में वर्णित सिद्ध चमत्कारी मंत्रों के वीडियो रेगुलर बेस पर लेकर आता रहता हूं, जिसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इसका लाभ प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।